मुजफ्फरपुर में विजिलेंस की टीम ने मंगलवार को बिजली कनेक्शन देने के नाम पर छह हजार रुपए घूस लेते बिजली विभाग के डाटा ऑपरेटर अजीत कुमार सिंह को रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। बताया जा रहा है कि हरिशंकर मनियारी के रहने वाले रियाजुद्दीन ने वेल्डिंग मशीन चलाने के लिए बिजली कनेक्शन के लिए मनियारी पावर सब स्टेशन में आवेदन दिया था, जिस पर बिजली ऑपरेटर अजीत कुमार सिंह ने बिजली कनेक्शन देने के नाम पर छह हजार रुपए घूस की मांग की थी।
रियाजुद्दीन करके एक परिवादी हैं, जिन्होंने जो है आपको विद्युत आपूर्ति शाखा मार्कन में आवेदन दिया था कि हमको वेल्डिंग मशीन चलाने बैठाने हेतु उसको एक कनेक्शन चाहिए था विद्युत का, ठीक है। उसके लिए जो है एक एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट थे, डाटा एंट्री ऑपरेटर थे आपूर्ति विद्युत आपूर्ति प्रशाखा में मार्कन में, तो उनके द्वारा बोला गया कि आपका हम सब कुछ कर देंगे तो आप छः हज़ार रुपया दीजिए। तो इसका सत्यापन हम लोग के द्वारा जो है तेईस बारह दो हज़ार बाईस को किया गया था, ठीक है। और छब्बीस बारह दो हज़ार बाईस को जो है रिपोर्टिंग किया गया और उसके उसके विरुद्ध जो है अड़सठ बाईस छब्बीस बारह दो हज़ार बाईस को एफ आई आर दर्ज किया गया और उसी का कार्रवाई करते हुए आज ये छः हज़ार रुपया रिश्वत लेते हुए रंगे हाथ पकड़े गए हैं। तो और आगे कार्रवाई चल रही है।
कहाँ पर से सर गिरफ्तारी हुई है?
ये गोलंबर है, रामदयालु गोलंबर, उसी जगह से ये रोड पे ही हाँ, पैसा लेने के लिए वहाँ पर आए हुए थे, पैसा लिए
पैसा लेने आए थे वहाँ पे।
क्या नाम है आरोपी का सर?
हैं। आरोपी का नाम है अजीत कुमार सिंह।
कहाँ का रहने वाला है?
ये आपको रहने वाला है उधर महुआ का है, थी का राजा पाकर,
राजा पाकर वैशाली जिला।
हरिशंकर मनियारी।
राजा पाकर
डिमांड सर कितने का किया गया था? छः हज़ार का कि ज़्यादा का?
छः हज़ार का ही डिमांड किया गया था, छः हज़ार।
और कम, जो कंप्लेनेंट है वो कहाँ के हैं?
वो रियाजुद्दीन है हरिशंकर मनियारी का था, मनियारी Muzaffarpur के ही थे रहने वाले,
तो रंगे हाथ सर पकड़ा गया।
रंगे हाथ पकड़ा गया है
अभी पोस्टेड में है मार्कन में।
मार्कन में। हाँ
मार्केट फीडर में।
जी, विद्युत आपूर्ति प्रशाखा मार्कन।
विद्युत आपूर्ति जो है।
बता दें कि रियाजुद्दीन ने इसकी शिकायत 22 दिसंबर 2022 को विजिलेंस में की थी, जिसके बाद विजिलेंस डीएसपी के नेतृत्व में एक टीम गठित की गई और मामले का सत्यापन किया गया। जब मामले में सत्यता पाई गई तो विजिलेंस की टीम ने मंगलवार की सुबह Muzaffarpur पहुंचकर जाल बिछाया। उसके बाद जैसे ही बिजली ऑपरेटर घूस लेने के लिए रामदयालु पहुंचा तो विजिलेंस की टीम ने उसे घूस लेते रंगे हाथ गिरफ्तार कर लिया। पंजाब केसरी टीवी के लिए Muzaffarpur से संतोष तिवारी की रिपोर्ट।